Press the bell icon on the YouTube app and never
Ahmedabad में जो टेरर अटैक किया था, जो बॉम्ब ब्लास्ट किया था, क्या उसको पता नहीं था कि वो टेरर अटैक है, वो बॉम्ब ब्लास्ट कर रहा है? पर सुकून कि मैंने काफिर को तकलीफ पहुंचाई, मैंने अंध भक्तों को तकलीफ पहुंचाई, और उस सुकून के साथ साथ एक और सुकून, नासिर खान के पक्ष में साजिद रशीदी और ओवैसी की पार्टी के प्रवक्ता खड़े हो ही जाएंगे, ममता बनर्जी के प्रवक्ता खड़े हो ही जाएंगे, नासिर खान बलात्कार करेगा तो क्या हुआ?
हुँ।
सभी को जय हिंद दोस्तों, आप सभी का हार्दिक स्वागत है India is Bharat पे। आशा करता हूं कि आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज हम आपके लिए एक लेटेस्ट, एक इंटरेस्टिंग और एक बहुत ही धमाकेदार वीडियो लेकर आए हैं, जिसमें आप देखेंगे Bharat की बेटी और सुप्रीम कोर्ट की दबंग वकील नाजिया इलाही खान जी का दमदार और बेबाक इंटरव्यू। वही Nazia Khan जिनके सच बोलने की वजह से मौलाना और जिहादी उनसे परेशान और बौखलाए रहते हैं। तो ये वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होगी, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा। तो इसे अंत तक देखें और चैनल पे नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लिए इंपॉर्टेंट, नॉलेजेबल और दमदार वीडियोस लाते रहें। तो चलिए पहले ये वीडियो देखते हैं और अंत में इसके बारे में बात करेंगे। जय हिंद, जय Bharat.
देखिए अ, जब आप कई बार देखते हैं समोसे बनाने वाले कभी नाक में उँगली डाल रहे हैं, कान में उँगली डाल रहे हैं, यहाँ खुजा रहे हैं, वहाँ खुजा रहे हैं, वो भी तो ऐसा करे तो अरे वो वो भी वही है, लेकिन यहाँ तो बात उससे भी कई गुना आगे बढ़ गई है। जो इस तरह की हरकतें करेंगे उन सबको क ह उनकी दुकानों से सामान खरीदना बंद होना चाहिए।
नहीं, नहीं, अ, कोई आदमी चार बार जाता है और देखता है कि समोसा बनाने वाला अपने पैर पर हाथ लगा रहा है या रोटी बेलने वाला अपने पैर पर हाथ रख रहा है या नाक खुजा रहा है या गाल खुजा रहा है, तो भाई हम, हम वहां पर और लोग वहां पर जाना बंद कर देता है।
हुँ।
वहां पर जाना, क्योंकि हाइजीन हम सबको जरूरी है, पर यहाँ पर सिर्फ हाइजीन का मसला नहीं आ रहा है, यहाँ पर तुम इंटेंशनली, इंटेंशनली तुम एक बॉटल में मूत करके रख रहे हो, जमा कर रहे हो अपना मूत, और जो कोई भी हिंदू आ रहा है आपकी दुकान में जूस पीने के लिए, आप उसमें ड्रॉप ड्रॉप डाल करके आप उसको दे रहे हो। और ये सुकून जो है ना, इसको मैं बहुत आसान स्टेटमेंट में आपको क्लियर कर सकती हूँ। आप <coughs> जितने लोग मेरा और आपका ये इंटरव्यू देखे, देख रहे हैं, उनसे मैं पूछना चाहती हूँ कि फेक अकाउंट आपके फेसबुक पर, ट्विटर पर और इंस्टाग्राम पर कितने हैं, और जो फेक अकाउंट वाले हैं वो आपको अंधभक्त कह के, या महिलाएं होती हैं तो उनको, उनके शरीर को मलाइन करके, डिफेम करके, उनको क्या मिलता है फेक अकाउंट वाले को? सुकून, सुकून मिलता है। क्या नासिर खान को नहीं पता था कि वो एक क्रिश्चियन का रेप कर रहा है और ये गुनाह है इस्लाम के हिसाब से? ये बहुत बड़ा गुनाह है, और अगर इस्लामिक पनिशमेंट दिया जाए तो दोनों भाई को की जिंदगी ले ली जाएगी। पता था? क्या आफ्ताब को पता नहीं था कि वो श्रद्धा की बोटियां कर रहा है तो उसको जेल में डाला जाएगा? पता था?
अहमदाबाद में जो टेरर अटैक किया था, जो बॉम्ब ब्लास्ट किया था, क्या उसको पता नहीं था कि वो टेरर अटैक है, वो बॉम्ब ब्लास्ट कर रहा है? पर सुकून कि मैंने काफिर को तकलीफ पहुंचाई, मैंने अंध भक्तों को तकलीफ पहुंचाई, और उस सुकून के साथ साथ एक और सुकून, नासिर खान के पक्ष में साजिद रशीदी और ओवैसी की पार्टी के प्रवक्ता खड़े हो ही जाएंगे, ममता बनर्जी के प्रवक्ता खड़े हो ही जाएंगे।
हुँ।
नासिर खान बलात्कार करेगा तो क्या हुआ, उसको बहुत अच्छा और खूबसूरत मुसलमान बनाने के लिए साजिद रशीदी एकदम तैयार है। उसी तरीके से ये मूत परोसने वाले, मूत देने, मूत करके जूस देने वाला मुसलमान जानता था, वो तो देख रहा है कि भाई साजिद रशीदी और हाजी रंगरेज तो मुझे डिफेंड करेगा ही, मेरे लिए तो वो मेरे लिए तो वो अच्छी अच्छी बातें बोलेगा ही।
हुँ।
जो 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 आफ्ताब श्रद्धा की बोटियां करता है और उसके बाद फिर एमआईएम के प्रवक्ता खड़े होते हैं और कहते हैं कि भाई वो तो आफ्ताब को भी पता था कि मुसलमान के वो लोग जो टीवी चैनल्स पर बैठते हैं वो तो मुझे अच्छा मुसलमान बनाएंगे ही, मुझे चिंता किस बात की है।
हुँ।
अब आती है बात कि इनको ये भी पता है कि जमायतुल उलमाए हिंद तो मेरे लिए केस लड़ेगा ही, खर्च तो करेगा ही। हमें हमें जब कोई दिक्कत होती है, हमारे ऊपर केस होता है, तो हमें अपने पॉकेट से केस लड़ना पड़ता है, हमें अपने से वो सारी चीजों को सॉर्ट आउट करना पड़ता है।
ट्रू।
पर जिहादी, तालिबानी, आतंकी, घुसपैठिया, झूठे, लुच्चे, लफंगे, आवारा, बेहुदा, बदतमीज मुसलमानों के पास एक एक लीगल इकोसिस्टम है, एक लीगल इकोसिस्टम है, और वो लीगल इकोसिस्टम ऐसे लुच्चे, लफंगे, अश्लील, बलात्कारी मुसलमानों को फिनेंशियली सपोर्ट करते हैं, उनको बचाने के लिए कानून से बचाते हैं। क्यों? इलाहाबाद वाला तो आपको पता है, सॉरी अहमदाबाद वाला, अहमदाबाद अहमदाबाद वाले पांच जो टेररिस्ट अटैक हुआ था, जो बॉम्ब ब्लास्ट हुआ था, उसके पांच आरोपी का केस किसने लड़ा था?
जी। हुँ।
जमायतुल उलमा हिंद ने लड़ा था। और आज भी असदुद्दीन ओवैसी जमायतुल उलमा हिंद और मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की मीटिंग में जाता है, चेयर पर बैठता है, तो मतलब डायरेक्ट कनेक्शन है असदुद्दीन ओवैसी का, है ना। अब आती है बात कि कानूनी तरीके से ये सारे मुसलमान बिल्कुल सिक्योर है, इनको पता है।
हुँ।
कंटेंट के तरीके से इनको डिफेंड करने के लिए नेशनल न्यूज चैनल पर भी इनको पता है कि इनका एक ग्रुप काम कर रहा है जो इनको डिफेंड करेगा। तो सामाजिक, कानूनी दोनों तरीके से ये ये अपने आप को सेफ और सिक्योर कर लेते हैं बहुत अच्छे से। अब आती है बात कि ये करोड़ों अरबों रुपए ये मुस्लिम लीगल इकोसिस्टम के पास आता कहाँ से है? ये, ये मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड से आता है, ये वक्फ बोर्ड से आता है, ये हलाल सर्टिफिकेशन से आता है।
तभी तो वक्फ बोर्ड की प्रॉपर्टी को लेकर इतना घमासान मचा हुआ है, इतना रोना-धोना जारी है। गली-गली घूम-घूम कर क्यूआर कोड दे देकर ही कहा जा रहा है कि इसको इसके ये सरकार हमारी ज़मीन ना छीन ले, डराया जा रहा है लोगों को, एक तरह से सरकार के खिलाफ भड़काया जा रहा है।
हाँ, तो ये क्यों भड़काया जा रहा है? क्योंकि इनको पता है, ये जानते हैं, और ये जितने क्लेरिक हैं ये भी इनको पता है कि अगर ये मना भी कर देंगे ना कभी बैठ करके ये लफंदर मुसलमान मर्दों को कि अब रेप नहीं करना, अब अभी कुछ दिन रेप ना करना, वो नहीं रुकेगा। क्योंकि मुसलमान पुरुषों को डिक्टेटरशिप की आदत है, वो घर में डिक्टेटरशिप करते हैं तो, और फिर चार बीवी, आठ बीवी, बारह बीवी, हलाल हलाल एक्सपर्ट। भाई हम हमारे नेशनल Bharat का दुर्भाग्य ये है कि हमारे नेशनल न्यूज चैनल पर कुछ ऐसे मुस्लिम क्लेरिक हैं जो दाढ़ी और टोपी लगा करके बैठते हैं, पर वो हलाल एक्सपर्ट का विजिटिंग कार्ड भी रखते थे। 2011-12 में हलाल एक्सपर्ट का, हलाल हलाला हलाला एक्सपर्ट का वो वो विजिटिंग कार्ड रखते थे, और वो विजिटिंग कार्ड मेरे पास आया है बहुत पुराना, और मैंने उसको कोर्ट में प्रोड्यूस किया है, कलकत्ता हाई कोर्ट में। मैंने उसको प्रोड्यूस, मैंने उसको एनेक्सर में डाल करके मैंने सबमिट किया है कलकत्ता हाई कोर्ट में कि इस व्यक्ति को बुलाया जाए जिसको नेशनल न्यूज चैनल इतना बढ़ावा दे रहा है, ऐसे ऐसे बलात्कारी। ये हलाला क्या है? ये भी तो बलात्कार है। आप एक हलाला बोल दिए और अब दूसरे की बहू बेटी को बिस्तर पे जा करके आप उसके साथ शारीरिक संबंध कर रहे हो, ये भी तो बलात्कार है। तो ये हलाला एक्सपर्ट वाले लोग नेशनल न्यूज चैनल पर बैठेंगे, ये मैं अब और बर्दाश्त नहीं करूंगी। भाड़ में जाए नेशनल न्यूज चैनल का डिबेट, लेकिन मैं ये अब और बर्दाश्त नहीं करूंगी। आपके टीआरपी आप अपने पॉकेट में रखो, लेकिन आप मुस्लिम समुदाय के उन लोगों को बेवकूफ बना रहे हो, उन लोगों को आप परेशान कर रहे हो जिनको अल कुरान सही से नहीं पता है, जो मायने से नहीं पढ़ा है, जो गलत को गलत नहीं बोल पा रहा है, जो मुल्ला के हिसाब से इस्लाम मान रहा है, जो अल्लाह के हिसाब से इस्लाम नहीं मान पा रहा है, जिनको इन मुल्लाओं ने डरा करके रखा है, और आप उसको रोज चैनल पर बैठा करके आप आरोपियों को, बलात्कारियों को, मुंह परोसने वाले को आप डिफेंड करवा रहे हो, तो बेचारे जो झोपड़पट्टी में जो जाहिल मुसलमान बैठते हैं उनको लगता है कि यही मेरा नेता है।
और फिर उनको ये भी तो लगता होगा ना कि ये सही कह रहे हैं, हाँ, हाँ, देखो उसको ये भी तो डिफेंड कर रहे हैं, हमारे मुल्ला है, मौलवी हैं, हमारे धर्म को बड़े अच्छे से जानते हैं, अगर ये डिफेंड करें तो हमको भी डिफेंड करना है। और आप बिल्कुल सही कह रही कि इन लोगों के खिलाफ कभी भी मुस्लिम लोग सड़कों पर नहीं उतरते, क्योंकि इन ठेकेदारों को देख-देख कर उनको लगता है कि ये सही कह रहे हैं और वो भी रास्ते तलाश लेते हैं उनको डिफेंड करने के। सबसे बड़ी दिक्कत तो यही है। अब ये जो गाजियाबाद वाला कांड है, इससे पहले भी तो आप देखो ना, सब्जियों पर थूक लगा-लगा कर बेचना, सेबों को जितने आपके फ्रूट्स हैं उन पर सेब, थूक लगा लगा कर बेचना, सब कुछ तो चल रहा है। लेकिन कभी भी खुलकर उस समुदाय के लोग सामने नहीं आते कि ये लोग गलत कर रहे हैं। तो जब तक उस समुदाय के लोग, जैसे आप साफगोई के साथ बिंदास होकर या बेबाक होकर अपनी राय रखती हैं कि जो गलत है वो गलत है, किसी भी मजहब में जो बात गलत है उसको गलत कहने से परहेज क्यों? लेकिन ये मुल्ला मौलवी जो टीवी डिबेट से बैठते हैं नाजिया जी, जब ये डिफेंड करने लगते हैं तो आप सही कह रही हैं कि लोगों के बीच एक गलत मैसेज आता है और ये जो यूरिन जिहाद है इसका भी गलत मैसेज गया है, क्योंकि डिबेट्स में बैठकर ये सब लोग उसको डिफेंड कर रहे थे, कोई भी उसके खिलाफ नहीं बोल रहा था। नाजिया जी, आपने इस मुद्दे पर विस्तार से जानकारी रखी, मेरे दर्शकों को समझाने की कोशिश की कि जो गलत है उसको गलत बोलना सीखिए, लेकिन फिर आप जानते हैं कि जब आप इस तरह से बातें करते हैं तो आपके खिलाफ कितने लोग उठ खड़े होते हैं। आप सुरक्षित रहें जहां भी हैं, सलामत रहें। मैं जानती हूँ तीन दिन पहले क्या हुआ है आपके साथ, लेकिन मैंने आपसे पिछले डिबेट में भी कहा था कि बप्पा आपके साथ है, उनका आशीर्वाद आपके साथ है, वो विघ्न हरता है, आपके सारे विघ्न हरेंगे और ऐसा हुआ भी आपके साथ। तो कृपया करके सुरक्षित रहें, अपना ख्याल रखें। आपने समय निकाला इस डिबेट में हिस्सा लेने के लिए, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार, Bharat माता की जय हो, वंदे मातरम और जय श्री राम।
जय जय श्री राम, हर हर महादेव, गणपति बप्पा की बहुत बहुत मतलब आशीर्वाद मेरे ऊपर था। अदरवाइज अभी मैं आपके साथ इंटरव्यू नहीं कर रही होती, मैं बोटियों में कटी भी मिलती। जो सिचुएशन मेरे लिए बनाया गया था, हिजाबन जिहादन भी थी, टीएमसी की महिला नेत्रियां भी थी, टीएमसी के नेताओं नेता लोग भी थे, और सबने अपने स्टेटमेंट में एक ही बात कही है, जो काफ़ी क्लिपिंग्स मेरे पास है, काफ़ी बंगाल के जो छोटे-छोटे यूट्यूबर्स हैं उन, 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 उनके द्वारा मुझे मिला है कि मैंने मुसलमान बलात्कारियों का नाम क्यों लिया नेशनल न्यूज़ पर, मुझे वो छुपा लेना चाहिए था। टीएमसी की महिला नेत्री ने ये बात कही है। तो ये मामला तो अब बहुत दूर जाएगा, ऐसा नहीं है कि यहीं पर खत्म हो जाएगा। इस मामले को मैं सुप्रीम कोर्ट लेकर के जा रही हूँ और मुझे उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट में अगर मुझे आ, सही से रिप्लाई ना मिला तो फिर मैं और इसको और भी आगे लेकर के जाऊंगी, मैं सऊदी अरबिया तक वगैरह वहां तक लेकर के जाऊंगी। और वाकई में आपने बिल्कुल सही कहा था कि गणपति बप्पा का आशीर्वाद मेरे ऊपर है, महादेव का आशीर्वाद है, जो आज मैं जिंदा सही सलामत आपके सामने बैठ करके इंटरव्यू कर रही हूँ।
और अपना ध्यान रखें।
दोस्तों आशा करता हूँ कि वीडियो को आपने अंत तक देखा होगा और हमेशा की तरह Anju Pankaj जी और नाज़िया इलाही खान जी का पूरा डिस्कशन आपको काफी पसंद आया होगा और इस वीडियो में आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा। और ये वीडियो का सेकंड पार्ट था, फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी हम आपके लिए चैनल पर डाल चुके हैं जिसे आप लोगों ने बहुत ज्यादा प्यार दिया था। तो अगर आपने वो मिस कर दिया आप उस पार्ट को भी जाके जरूर देखें, आपको बहुत कुछ जानने को मिलेगा और मजा आएगा। ऐसी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर दें और एक बार फिर अपने विचार हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी इंटरेस्टिंग लेटेस्ट और दमदार वीडियो में। तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय Bharat.